पशुपती व्रत घर में कर सकते हैं श्री शिवाय नमस्तुभ्यों जैमाता रानी दोस्तों कैसे हैं आप सब यदि आप सब अच्छे हैं तो कमेंट बॉक्स में ओम नमस्षिवाय लिखना बिल्कुल न भूलें पशुपती व्रत को लेके आपके बहुत सारे मेरे पास प्रशन आ रहे थे और बहुत सारे ये प्रशन थे कि हम व्रत घर में कर ले या मेरे पडोसी के हाँ पर शिवलिंग बना हुआ है में महां जाके कर लूँ या मेरे गाओं में मंदिर नहीं है तो मैं क्या करूँ या मैं किराय के मकान में रहती हूँ तो मैं क्या करूँ तो मैंने सोचा क्यों आपके लिए एक वीडियो बना दिया जाए जिससे कि आपको भी आसानी हो और आपके प्रशनों के उत्तर भी आपको मिल जाए देखिए सबसे पहली बात आप आधी अधूरी जानकारी पे मत जाया करें क्योंकि यूट्यूब्स पे मैंने कुछ वीडियो देखे हैं जिनों ने कहा है कि पशुपती व्रत आप घर में कर सकते हो परंतु आप शिव पुरान उठाके देखिए शिव महापुरान में वर्ण जो शिवाले का शिवलिंग होता है वही इस व्रत में सर्वश्रिष्ट माना गया है यानि कि उस शिवलिंग की मान्यता नहीं है जो आपके घर में रखा है आप पुजा पाइट करते हो बहुत अच्छी बात है पर महापुरान में यह लिखा हुआ है कि पशुपती व्रत म जो मंदिर में रखा हुआ शिवलिंग है उसी शिवलिंग की मान्यता मानी जाती है क्योंकि उस शिवलिंग पर सभी लोगों के दृष्टी पड़ती है और उस शिवलिंग पर यदि आप व्रत करते है तो आपका व्रत पून माना जाता है तो यह गलती ना करें देखिए व बच्वान ने मेरी नहीं सुनी तो आप देखिए सुनी-सुनाई बातों पर ना जाए वरत मंदिर में जाकर होता है तो इस वरत को मंदिर में ही करें अब कुछ प्रश्ण मेरे पास थे कि यदि मेरे पडोसी के घर में शिवलिंग मना हुआ है या मतलब उनके घर में पूझा करते हैं तो मैं वहाँ जाके पूझा कर लूं क्या तो देखिए मैंने पहले क्लियर कर दिया है कि घर में रखें इस शेवलिंग की माननेता इस वरत के अंदर नहीं है अब एक प्रश्म मेरे पास यह था कि मैं माईके में हूँ अभी तो मैं माईके से ही वरत स्टार्ट कर पोत्र आपका नाम आपका सरनेम सब कुछ बदल जाता है और यदि आप विवाहित होने के बाद अपने माईके से व्रत करते हो तो इसका कोई पुन्य फल आपको या आपके पती को नहीं मिलता है तो शादी शुदा महिलाओं को जो भी व्रत होते हैं बड़े जैसे सुराल में कर लिए अब मुझे मेरे माईक के जाना है तो क्या में वहां पर व्रत कर लूँ देखिए सबसे बड़ी बात पशुपती व्रत में एक नियम होता है जिस मंदिर से अपने व्रत उठाया है यानि आपके पती के घर में आप रह रह रहे हो आपने इस मंदिर से व पूरे करना है और पती के घर से व्रत लिया है तो आपको पती के घर में ही पूरा करना है माईकेक आपको अन्य जल ग्रहन नहीं करना है अब अन्य प्रशन मेरे पास था कि हम किराये के मकान में रहते हैं तो क्या में व्रत करूं या नहीं करूं देखिए इसका किराये के मक कोड़ ने द Sinne Statue guitar कि net अ pre crops गिराय की मकान कोज्य कौश्ऑ करते हो प्रंतु ध्यान यह पांच को अगर माफंने रन्टेड वाले जिस मकान को को न आप पूरे करने हैं कर स्वादब होता है लने अपना मकान खरीद तुर 2 श्याव sends to have a एक ही मंदिर, एक ही घर में आपको रहके वरतों को पूर्ण करना है, अगर आप घर shift कर रहे हो, तो फिर आप shift करने के बाद ही 5 वरत स्टार्ट करो, ऐसा नहीं यह कि आपने तीन वरत यहां कर लिए, दो वरत दूसरे घर में जाने के बाद हम कर लेंगे, अब मेरे पास एक कोई बहुआ के नहीं कोई भयों कैंदिर भगवान भोले नाथ के एक गली में अकसर आप Depois नहीं हो कि परनत में देखूँआ क्योंकि आपधी के वरत में रहती हैं uh तो आप पांच व्रत में थोड़ा सा तो भगवान के लिए कष्ट उठा ही सकते हो क्योंकि मैंने जैसा आपको बताया आप व्रत करतो लोगे परंतुस व्रत की कोई मान्यता नहीं रहेगी तो आप कोशिश करें कि आप कोई भी मंदिर ढूंडे जो भी थोड़ी से दूरी प उक्राणों में वर्णैत की जब आप मंदिर चप्कल पहन के जाते हुं चपल को जब आप बाहर छोड़ते हैं कि यतनर आप पूजा में मगन हैं पूजा कर रहे हैं लोग आपकी चपंपल को कटूकर लगती कि उसका पूरा पाप आपके पुन्ने के खाते में जमा हो जात तो आप नंगे पहड़ जाए और अगर मंदिर दूर है तो चपल को कहीं ऐसी जगह उतारिए कि लोग आपकी चपलों को उलांगे ना क्योंकि चपल के रूप में आपके उपर शनी की दशा भी होती है तो इसलिए विशेज ध्यान रखिए कि जब आप मंदिर जाए तो चप इसलिए आपको ये वीडियो पसंद आया हूं क्योंकि मैंने आपके प्रश्णों की और दिया है अगर आपको कोई भी प्रश्ण है आपको नहीं समझ में आ रहा है कमेंट-वक्स में कमेंट करके बिल्कुल पूछिए हम उत्तर देने की बिल्कुल कोशिश करेंगे और